हेलो व्यूवर्स, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पर। सो, आज की वीडियो में हम ज्योतिष में बनने वाले योग अंगारक योग को डिस्कस करेंगे। यूँ तो कुंडली में कई तरह के योग बनते हैं जो एक व्यक्ति के जीवन में चेंजेस लाते हैं, बदलाव लाते हैं। कुंडली में शुभ और अशुभ दोनों तरह के योगों का निर्माण होता है। कुछ योग राजयोग कहलाते हैं जो जीवन में सफलता और खुशियाँ लाते हैं। वहीं दूसरी ओर कुंडली में अशुभ योग भी बनते हैं जिससे परेशानियाँ, बीमारियाँ और असफलताएं मिलती हैं। इन्हीं योगों में से एक योग है अंगारक योग, जो एक अशुभ योग माना गया है ज्योतिष में। ज्योतिष शास्त्र के अकॉर्डिंग कुंडली में जब एक ही भाव में मंगल के साथ राहु या केतु स्थित हो जाएं तो अंगारक योग बनता है। इस योग के प्रभाव व्यक्ति के नेचर पर पड़ने के साथ साथ पूरी लाइफ में दिखाई देते हैं और ज़्यादातर कुंडली में इसका नेगेटिव इम्पैक्ट देखा गया है। पर कोई भी योग कुंडली टू कुंडली, लग्न और उसके भाव स्थिति के अकॉर्डिंग अच्छा बुरा फल देता है। सो आज हम अंगारक योग कब अच्छा हो सकता है, कब बुरा, उसका पॉजिटिव नेगेटिव इम्पैक्ट, इन सबको कुछ कुंडली चार्ट्स को लेते हुए समझेंगे। सो आप सब लोग इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। साथ ही साथ जो लोग चैनल पर नए हैं, पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को क्लिक करने के साथ साथ वीडियोस को शेयर करना ना भूलें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग एक सही ज्योतिषीय जानकारी प्राप्त कर सकें। सो, कुंडली में राहु मंगल और राहु केतु के एक साथ प्लेसमेंट हो जाए तो अंगारक योग बनता है। काफ़ी लोग राहु या केतु का मंगल से दृष्टि संबंध बनने पर भी अंगारक योग कंसीडर करते हैं, पर प्रैक्टिकली ऐसा नहीं होता, क्योंकि मंगल राहु या केतु के साथ जहाँ भी प्लेस्ड होगा तो ठीक सातवें भाव में स्थित होकर राहु या केतु अपनी एस्पेक्ट देंगे ही देंगे। तो ऐसे में दृष्टि संबंध को अंगारक नहीं माना जाएगा। अब अंगारक योग को लेकर एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये आता है कि आ, मंगल राहु से बना अंगारक योग मंगल केतु से बने अंगारक योग से ज़्यादा प्रभावशाली, ज़्यादा पावरफुल माना जाता है। इसका कारण ये है कि राहु और केतु के कारकत्व तो एकदम डिफरेंट होते हैं। भले ही राहु केतु दोनों क्रूर और पाप ग्रह हैं, छाया ग्रह हैं दोनों, और इनके कारकत्व तो लेकिन फिर भी बिल्कुल अलग है। यानी राहु अगर मटेरियलिस्टिक है तो केतु स्पिरिचुअलिटी है। आ, मंगल राहु दोनों आपस में शत्रु ग्रह हैं और केतु मंगल आपस में सम ग्रह हैं। इनफैक्ट राहु का प्रभाव शनिवत है और केतु कुजवत यानी मंगल के समान फल देता है। केतु मंगल के साथ अच्छी स्थिति में युति बनाए तो मंगल के फलों की ताकत बढ़ा देता है। वृश्चिक राशि मंगल की राशि है जो केतु की भी राशि मानी गई है। इसमें केतु जो है वो उच्च भी होता है।
केतु मंगल से बना अंगारक इतना प्रॉब्लमेटिक नहीं होता जितना मंगल राहु का एक साथ होना देखा गया है। इसलिए मंगल राहु कॉम्बिनेशन सही मायनों में अंगारक बनाता हुआ अपने शुभ और अशुभ प्रभाव और प्लेसमेंट के अकॉर्डिंग वो पूरी ताकत से किसी व्यक्ति के जीवन पर डालता है। तो सबसे पहले जानते हैं कि किसी कुंडली में राहु, केतु और मंगल की युति से बना अंगारक योग का प्रभाव मुख्य रूप से उस व्यक्ति के जीवन पर क्या-क्या पड़ता है। देखिए, किसी भी योग का फल उन दो ग्रहों के कारकत्व पर निर्भर करता है जो ये योग बनाते हैं। बेसिकली राहु और मंगल दोनों क्रूर ग्रह हैं। राहु क्रूर के साथ साथ पाप ग्रह है। सो इन दोनों का कंजंक्शन व्यक्ति में अग्रेशन और लाइफ में अप्स एंड डाउन्स, एक उठा पटक की सिचुएशन ज़रूर बनाता है। व्यक्ति की नेचर में गुस्से का भाव ज़्यादा आ जाता है और इस योग से डिसीजन पावर भी उस व्यक्ति की काफ़ी वीक हो जाती है। मंगल अग्नि तत्व क्रूर और लड़ाकू प्रवृत्ति के ग्रह हैं तो राहु अलगाववादी पाप ग्रह हैं। सो मंगल अग्नि तत्व ग्रह है, राहु वायु तत्व। सो ऐसे में मंगल के साथ राहु जब युति करेगा तो अग्नि वायु का ये कॉम्बिनेशन में मंगल के फलों को राहु अंगारों की तरह भड़का देता है, जिससे मंगल अपना बैलेंस खो देता है और इन दोनों का संबंध व्यक्ति को अशुभ फल देने लगता है। इसी वजह से मंगल राहु की युति को अंगारक योग नाम दिया गया है। नॉर्मली इस युति को योग ना कह के दोष बोल दिया जाता है, पर ज्योतिष में दो ग्रहों की युति योग ही बनाती है। दोष तो वो तब माना जाता है जब वो युति कुंडली के शुभ भाव में, शुभ स्थिति में ना होकर अशुभता लिए हो, हो और वो दुष्प्रभाव देना शुरू कर दे। अलग अलग भाव में बने इस अंगारक योग के कारण व्यक्ति में अग्रेशन, जीवन में एक्सीडेंट होना, ब्लड से जुड़े हेल्थ इश्यूज, मंगल केतु के अंगारक में स्किन से जुड़ी प्रॉब्लम्स खास तौर पर देखी जाती हैं। नो डाउट कुंडली में इस योग के बनने पर व्यक्ति अपनी मेहनत से नाम, यश, मान सम्मान और धन की प्राप्ति भी करता है और इस योग से व्यक्ति एक चालाक प्रवृत्ति का भी होता है, क्योंकि मंगल शत्रु, साहस और पराक्रम का कारक है तो राहु चालाकी और धोखे का कारक है। सो इस योग की शुभ स्थिति इन चीज़ों से जुड़े अच्छे फल देगी और अशुभ स्थिति व्यक्ति के व्यक्तित्व को रूढ़ बना देगी, बहुत गुस्सा करने वाला, गलत तरीके से काम करने वाला बनाएगी। सो अंगारक योग के कारण चाहे वो मेल हो या फीमेल, उसका स्वभाव अग्रेसिव, वायलेंट और नेगेटिव हो जाता है। अंगारक योग कुंडली के हर भाव में शुभ और अशुभ दोनों तरह के फल दे सकता है। नॉर्मली जिस भाव में ये स्थिति बनेगी उस भाव जनित फलों को इस युति के प्रभाव से होकर गुजरना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए यह योग सप्तम भाव में बने तो जीवन साथी के साथ मतभेद होगा, व्यक्ति को गुस्सा बहुत आएगा और बिना सोच समझ कर बोल पड़ना, ये सब चीज़ें देखी जाएंगी। क्योंकि मांगलिक योग और अंगारक योग दोनों का प्रभाव एक साथ सप्तम भाव पर होने से मैरिज और मैरिटल लाइफ में अप्स एंड डाउन्स जो है ये योग देता है।
अष्टम भाव में बना अंगारक लाइफ में होने वाले एक्सीडेंट, सडन इवेंट्स, इन सब का कारण बनता है। और तृतीय भाव थर्ड हाउस में ये युति हो तो व्यक्ति की अपने भाई बहनों, मित्रों और संबंधियों से अनबन रहती है। इसके अलावा थर्ड हाउस कम्युनिकेशन, हॉबीज़, साहस, पराक्रम का भी होता है। तो यहाँ ये योग अगर बुरी कंडीशन में आया तो फिर कम्युनिकेशन और विचारों को बिल्कुल ख़राब कर देगा। फॉर एग्जाम्पल कुंभ लगन कुंडली जो है ये यहाँ स्क्रीन पर, इसमें थर्ड हाउस में मंगल और राहु स्थित है। दोनों ग्रह अग्नि तत्व राशि में आ गए और मंगल का तो ये अपना कारक भाव है, अपनी राशि है, पर मंगल की डिग्री राहु से काफ़ी कम है और अंगारक योग में राहु यहाँ अपना दुष्प्रभाव ज़्यादा देगा। और शत्रु राशि में स्थित है राहु और ये फीमेल की कुंडली है जिनका नेचर काफ़ी रूड है, काफ़ी जिद्दी टाइप होने से एक बात पर अड़ जाना और कम्युनिकेशन ख़राब होना जैसी प्रॉब्लम्स होने से इनकी मैरिटल लाइफ ऑलमोस्ट ख़त्म होने की कगार पर है। मंगल के साथ मंगल की राशि में स्थित इस योग में आए राहु की जो पंचम दृष्टि सप्तम भाव पर है, सो शादीशुदा लाइफ पर राहु का पाप प्रभाव होने से इनकी लाइफ को आ, जो है काफ़ी इनकी लाइफ में दिक्कतें आ रही हैं, इनको काफ़ी सामना करना पड़ रहा है दिक्कतों का। और अंगारक योग का जो प्रभाव है उसका किसी भाव, राशि, उसमें स्थित उच्च नीच अवस्था और डिग्री के अकॉर्डिंग ही कुंडली टू कुंडली वेरीफाई होता है। जैसे लग्न में मकर राशि का मंगल और राहु हुए तो एक बोल्ड और चालाक, एक अग्रेसिव पर्सनैलिटी देंगे, पर सप्तम भाव पर जब ये सातवीं दृष्टि डालेगा तो मैरिटल लाइफ को डिस्ट्रॉय करेगा। और अगर लग्न में ही कर्क राशि में मंगल राहु स्थित हो तो फिर मंगल नीच हो जाएंगे, जिस वजह से कर्क लग्न में अति योग कारक ग्रह मंगल केंद्र त्रिकोण भाव स्वामी होकर भी लग्न को पीड़ित कर देंगे। ऐसी कंडीशन में व्यक्ति को फिजिकली पेन, हेल्थ इश्यूज वगैरह देने के साथ साथ ये युति अपनी सातवीं दृष्टि से मैरिटल लाइफ को डिस्ट्रॉय करेगी। अंगारक योग में मंगल राहु केतु से डिग्री वाइज जो है वो क्लोज कंजंक्शन में हुआ तो पावरफुल हो जाएगा, पर डिग्री में काफ़ी डिफरेंस हुआ तो फिर ये योग इतना बुरा फल नहीं दे पाएगा। सो, ये ध्यान रखिए, क्योंकि किसी भी योग का फल देखते हुए इसकी डिग्री और उसकी अस्त अवस्था बहुत मैटर करती है। राहु या मंगल दोनों नीच राशिगत हों, तीन छः आठ बारहवां जो भाव है उसमें हो तो एक कंप्लीट नेगेटिव इम्पैक्ट देगा। वहीं दोनों ग्रह स्ट्रॉन्ग होकर स्वराशि, मित्र राशि या उच्च राशि, शुभ भाव, केंद्र त्रिकोण में हो तो पॉजिटिव हो जाएगा। अब किसी कुंडली के तीसरे घर में मान लीजिए मंगल राहु अशुभ स्थिति में प्लेस्ड है, अंगारक बन रहा है, यानी मंगल नीच हो या फिर राहु वृश्चिक में होकर स्थित हो जाए, तो यहाँ पराक्रम भाव में इस योग का दुष्प्रभाव देखने में आएगा। व्यक्ति अपनी ताकत का प्रयोग गलत तरीके से करेगा।
दूसरी ओर किसी कुंडली के तीसरे घर में अगर शुभ मंगल का शुभ राहु या शुभ केतु के साथ संबंध हो, हो जाए और अंगारक बने तो ये योग शुभ फलदायी होगा, आ, जिसके प्रभाव से आने से जो है व्यक्ति फोर्स, पुलिस ऑफिसर या फिर आर्मी ऑफिसर, स्पोर्ट्समैन जैसे जितने भी जो साहसिक कार्य हैं उनसे जुड़ेगा। और ऐसे में यही अंगारक का जो शुभ फल है उससे व्यक्ति आ, अपने अग्रेशन और पराक्रम का प्रयोग करता हुआ आ, मानवता की रक्षा करेगा, सेवा करेगा और अपराधियों को दंडित करेगा। तो इस योग के शुभ प्रभाव में व्यक्ति जो है वो सरकारी और प्रशासनिक क्षेत्र में भी हाई लेवल की जॉब और रैंक प्राप्त करता है और काफ़ी सपोर्टिव भी हो जाता है। तो इस तरह इस योग पर अधिक से अधिक शुभ बली ग्रहों का प्रभाव हो, शुभ ग्रह गुरु, चंद्र, शुक्र, बुध जो है इनकी दृष्टि हो तो इस योग के शुभ फल प्राप्त होते हैं। पर अगर मंगल राहु केतु का योग कुंडली में बन रहा हो और इस योग के साथ शनि भी युति या दृष्टि संबंध बना ले तो इस योग की अशुभता बहुत अधिक बढ़ जाती है। अब कर्क लगन की जो कुंडली है इसमें पंचम भाव में मंगल राहु एक साथ प्लेस्ड है, अंगारक बन रहा है। मंगल तो स्वराशि हो गए, अपने भाव में है, पर राहु नीच है। अब नीच भंग भी हो रहा है और ये युति डिग्री वाइज एकदम क्लोज कंजंक्शन में है। तो योग पावरफुल है और यहाँ अनस्टेबिलिटी जो है वो व्यक्ति की एजुकेशन और रिलेशनशिप में देखी जाएगी। इसके साथ साथ संतान प्राप्ति में ये अंगारक बहुत दिक्कत पैदा करेगा क्योंकि दोनों ग्रह डिग्री वाइज भी स्ट्रांग है और एक मारक ग्रह है शनि की दृष्टि भी इस योग पर पड़ रही है। मंगल कुंडली में योग कारक होकर शुभ और बली स्थिति में हो तो राहु केतु भी साथ में शुभ स्थिति में हो तो फिर इस योग के शुभ फल ही मिलते हैं। आ, इसका रीज़न तो ये सब जानते हैं कि राहु केतु ऐसे ग्रह हैं जो आ, जिस योगकारी ग्रहों के साथ संबंध बनाए तो योगकारी हो जाते हैं। पर अगर मंगल अस्त हो जाए, नीच हो जाए और कुंडली का मारक ग्रह भी हो तो फिर राहु केतु आ, उसी तरह के परिणाम देगा, अशुभ परिणाम जो है इस योग के मिलेंगे। अब ये जो कुंडली चार्ट है हमारे एक फॉलोअर का है, कन्या लग्न की ये कुंडली है और मंगल राहु युति इस कुंडली में एकादश भाव में है। यहाँ कर्क राशि में मंगल नीच हो गए हैं और एकादश भाव स्वामी चंद्रमा भी पंचम में ग्रहण दोष से पीड़ित है। सो एकादश भाव वीक हुआ और भावेश भी पीड़ित हुआ। कन्या लग्न में मारक ग्रह मंगल अष्टमेश है, यहाँ अपना नेगेटिव रिजल्ट देंगे। एकादश भाव के साथ अपने भाव से जुड़े फलों को नेगेटिव करेगा। यहाँ मंगल भाई बहनों से अनबन करने के साथ साथ कई तरह की फिजिकल मेंटल प्रॉब्लम देगा। नो डाउट एक बोल्ड पर्सनैलिटी जो है वो व्यक्ति में डेवलप ज़रूर करेगा, पर व्यक्ति की इच्छाएँ जो है उसको पूरी करने में और लाभ प्राप्ति करने में वो बहुत स्ट्रगल करवाएगा और ये सब मंगल राहु की दशा में ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट देखा जाएगा और ऐसा हुआ भी।
आ, ये एक फ़ीमेल की कुंडली है और उन पर 2004 से राहु की दशा चली और पूरी दशा में वो परेशान रही और 2018 से 19 के बीच जब राहु मंगल की दशा अंतरा आई तो इस अंगारक योग ने काफ़ी नेगेटिविटी दी। सो, पहले कुंडली में ये देख लेना आवश्यक है कि कोई भी योग किस प्रकार से कैसी स्थिति में बन रहा है, कुंडली में इस योग को बनाने वाले ग्रहों की भाव स्थिति क्या है, योग बनाने वाले ग्रहों पर शुभ अशुभ किन ग्रहों का प्रभाव है, मंगल राहु केतु का संबंध होने पर इन दोनों में से किसका बल ज़्यादा है, डिग्री वाइज कौन स्ट्रांग है। कुंडली में अंगारक योग के अशुभ फल तभी मिलते हैं जब इस योग का निर्माण करने वाले मंगल राहु और केतु तीनों ही अशुभ भाव में, अशुभ स्थिति में हो। सो अब तक की बताई हुई सिचुएशन लग्न कुंडली में जो मंगल राहु का अंगारक और मंगल केतु का अंगारक है उसके परिणामों की हमने चर्चा की। बाकी कंप्लीट कुंडली एनालिसिस करते समय जो नवमांश कुंडली है उसको भी देखा जाएगा और वहाँ मंगल को किसी मित्र या शुभ ग्रह का साथ मिल जाए और राहु का दूर दूर तक नवमांश कुंडली के मंगल पर कोई प्रभाव ना हो, तब यह योग एक नॉर्मल योग रह जाता है। लग्न कुंडली में फिर वो अशुभ परिणाम नहीं देता। बाकी कुंडली टू कुंडली अंगारक योग के प्रभाव को समझते हुए उपायों को अपनाकर इस योग के दुष्प्रभाव को काफ़ी हद तक कम किया जा सकता है। सो आपकी कुंडली में भी ऐसा कुछ योग बन रहा है, आपके मन में मंगल राहु केतु और इस योग से जुड़े कोई भी डाउट है, आ, कोई सवाल है आपका, तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। और कुंडली एनालिसिस के लिए आप व्हाट्सएप मैसेज और Gmail के थ्रू अपनी अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं और मुझसे कॉल पर कंसल्टेशन ले सकते हैं। पहला कॉल कंसल्टेशन अगर आप फ्री लेना चाहते हैं तो आप एस्ट्रो वार्ता और फ्यूचर स्टडी ऑनलाइन दोनों एप्लीकेशन वेबसाइट दोनों के थ्रू आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं कॉल पर। इसके अलावा ज्योतिष संबंधी जो डेली अपडेट्स हैं उसके लिए हमारे Telegram Group और Facebook ग्रुप पेज को भी फॉलो करें, वहाँ भी लाइक ज़रूर करें। और आज की वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। इसी तरह की सरल ज्योतिषीय जानकारी के साथ जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।